हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में आप जो है charging sound and vibration setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये charging sound and vibration setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, ये मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा साउंड का ऑप्शन, साउंड पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा option charging sound and vibration, ठीक है, ये ऑप्शन मिल जाएगा Charging Sound एंड वाइब्रेशन। इसके ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इस बटन को आपको जो है सिलेक्ट करना है तो ये बटन आपका ब्लू कलर में ऑन हो जाएगा, यानी कि आपकी charging sound and vibration setting इस तरीके से इनेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये सेटिंग जो इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अपने चार्जर को कनेक्ट करेंगे ना, तो आपका मोबाइल फ़ोन एक साउंड क्रिएट करेगा जब चार्जर को कनेक्ट करेंगे अपने फ़ोन से। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, मेरे पास जो है ये मैंने अपना चार्जर जो है पहले से यहाँ पे रेडी रख रखा है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। मैं इसको कनेक्ट करता हूँ अपने फ़ोन के साथ, तो यहाँ पर आप देखिएगा एक साउंड होगा, ठीक है। इस तरीके से एक साउंड क्रिएट होता है और एक वाइब्रेशन भी क्रिएट होता है, लेकिन वाइब्रेशन आपको आपके हाथों में महसूस होगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जो है ये साउंड इस तरीके से क्रिएट करता है, यानी कि आपकी सेटिंग इस तरीके से काम करती है आपके Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ, ठीक है, आपके फ़ोन में। इसके लिए आपको मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है Charging Sound एंड वाइब्रेशन, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है इस तरीके से। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।